जीरन थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम चलदू में मंगलवार अल सुबह एक युवती अपने मकान की सीढ़ियों से गिर गई, जिसे गंभीर अवस्था में नीमच के जिला अस्पताल लाया गया, जहां युवती ने उपचार के दौरान दम तोड़ दिया। युवती की मौत के बाद मामले की तफ्तीश शुरू की, जिसमें मृतक महिला का नाम ममता, पति लोकेंद्र जाति खटिक, निवासी प्रतापगढ़ रोड, मंदसौर हाल मुकाम चलदू के रूप में हुई। मृतक ममता ग्वालियर की रहने वाली है और हाल ही में दो वर्ष पहले मंदसौर के लोकेंद्र से प्रेम विवाह किया था। मृतिका की मौत के मामले में पुलिस ने मर्ग कायम कर शव का परीक्षण करवाकर मामले की जांच शुरू कर दी है। मामले में सीएसपी राकेश मोहन शुक्ल ने जानकारी देते हुए कहा कि नवविवाहिता की मौत का मामला है। युवती के परिजनों से चर्चा कर शव का परीक्षण करवाया गया है। सीएसपी ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है। युवती गिरी है या और कुछ हुआ है, इस मामले में सख्ती से जांच की जा रही है।